एक छोटे से गाउं में लल्लू हलवाई अपने मिठाई की दुकान चलाता था लल्लू हलवाई का काम अच्छा चल रहा था और सब लोग उसकी मिठाईयों को पसंद करते थे उसके पास एक दोस था बोला जो उसके बिजनेस में उसे हल्प करता और बिजनेस को समझता भी था एक दिन बोला ने लल्लू से कहा लल्लू भाई हमारा बिजनेस तो मस चल रहा है लेकिन क्या आपको बता है हमारे बिजनेस का रिटेन ओन इक्विटी क्या है लल्लो थोड़ा confuse हो गया ये return on equity क्या होता है बोला भाई बोला मुस्कुराते हुए बोला मैं सबजाता हूँ देखो return on equity यानि ROI का मतलब होता है कि हमारे business में जो पैसे हमने लगाए है उससे हमें कितना profit हो रहा है मतलब अगर हमारे पास अपने 100 रुपए है और हमने उनसे 20 रुपए कमाए तो हमारा return on equity 20% होगा लल्लो ने से रिलाया लेकिन अभी भी उसके मन में कुछ सवाल थे लेकिन ये कैसे काम करता है बोला भाई भोला ने एक मिसाल दी मान लो हमने business में अपने जेब से 1,00,00 रुपए लगाए ये हमारी equity है अब पिछले साल हमने business में 50,000 रुपए कमाए अब ये profit हमारी equity पर जो return मिला तो ROI का मतलब हुआ कि जो return का प्रतिशत बना है हमारे लगाए हुए equity पर वही ROI है लल्लो सोचने लगा अच्छा अब मैं समझ गया हमने जो 1,00,00 रुपए लगाए वो equity है और जो 50% कमाए यानि कि profit उसी को तो आप return बोल रहे है तो ये जो 50% आ रहा है यही return on equity हुआ विल्कुल सही बोला भाई ROI जितना ज़्यादा होगा उतना ही हमारा business efficient माना जाएगा क्योंकि इसका मतलब है हम कम पैसे से जादा profit कमा रहे है और यही तो सब लोग business में चाहते है लल्लू अब पूरी तरीके से समझ गया मतलब अगर मैं अपना ROI बढ़ाना चाहूं तो या तो मुझे अपना profit बढ़ाना पड़ेगा या अपने लगाए हुए पैसे को efficiently use करना होगा बिल्कुल भोला ने कहा और यही बात हमारे business को और successful बनाएगी जैसे जैसे हमारा ROI बढ़ेगा लोग हमारे business में invest करना चाहेंगे क्योंकि उन्हें लगेगा कि ये business अच्छा return दे रहा है ललू खुस हो गया अब उसे समझ में आया कि ROI बिजनेस के लिए कितना जरूरी है उसने सोचा कि अब वो अपनी मिठाई की quality और service को और अच्छा करेगा ताकि उसका profit और बढ़े और उसका ROI भी बढ़ जाए और ऐसा देखकर लोग हमारे business में invest भी करना चाहेंगे जिससे कि क्या होगा कि हम और नई दुकाने खोल सकते हैं और इससे हमारा profit और भी बढ़ता जाएगा और इस तरह ललू हलवाई ने return on equity के महत्व को समझा और अपने business को और सफल कमाए